नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रियो आपको स्वागत करता हूं Elementor Advance Setting के चौथे वीडियो में। आज के वीडियो में हम जानेंगे Elementor के Motion Effects के बारे में, देखेंगे Elementor के एडवांस सेटिंग्स में मोशन इफेक्ट क्या है और उसको हम कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं और हमारे डिजाइन में हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो हम शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि Elementor के ऊपर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और अगर आप हमारे Elementor Advance Setting के पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, Elementor के एडिट सेक्शन में आपको ऑप्शन मिलता है एडवांस सेटिंग्स का। यहाँ से आप किसी भी एलिमेंट या फिर किसी भी सेक्शन के एडवांस सेटिंग्स यहाँ पर आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो एडवांस सेटिंग्स में यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है जो है मोशन इफेक्ट। अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, पहला ऑप्शन दिखाई देगा Entrance Animation. यहाँ पर कुछ एनिमेशन का ऑप्शन अवेलेबल है और इसके नीचे है एनिमेशन ड्यूरेशन और यहाँ पर है एनिमेशन का डिले टाइम सेट करने का ऑप्शन। लेकिन ये जो ऑप्शन है ये फ्री में है। अगर आपके पास प्रो है तो आपको इससे ज्यादा कुछ ऑप्शन दिखाई देगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ प्रो में क्या क्या ऑप्शन है। तो इस साइड में प्रो एक्टिवेटेड है, तो देखिए यहाँ पर जो मोशन इफेक्ट है इसमें पहला जो ऑप्शन आपको दिखाई देगा वो है Scrolling Effects. अगर आप Scrolling Effects को ऑन कर लेते हैं तो इसके नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देगा। पहला जो है वो है Vertical Scroll, उसके बाद Horizontal Scroll, Transparency, Blur, Rotate, Scale, और यहाँ पर आप इफेक्ट को कौन सी डिवाइस में इंप्लीमेंट करना चाहते हैं इसका ऑप्शन आपको दिया गया है। और यहाँ पर है Effects relatives टू का ऑप्शन, जहां पर Viewport और एंटायर Page का ऑप्शन है। और यहाँ पर है स्टिकी सेक्शन, आप किसी भी सेक्शन को Top या Bottom में स्टिकी कर सकते हैं। और उसके नीचे है Entrance Animation, जो हमारा फ्री सेक्शन में भी अवेलेबल है। ये जो इतने सारे ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है, मैं आपको हर एक ऑप्शन को डिटेल में बताऊंगा, तो इसीलिए ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन डिस्क्रिप्शन में मैं Time Stamp दे दूंगा, आप वहां से इजीली इस वीडियो को नेविगेट कर सकेंगे। तो पहले हम देख लेते हैं कि हमारे Motion Effects में फ्री में क्या ऑप्शन अवेलेबल है, उसको हम कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम ये Elementor का जो फ्री वर्जन है उसमें आ गए। तो देखिए यहाँ पर जो है Entrance Animation, आप किसी भी सेक्शन को या फिर किसी भी एलिमेंट को आप यहाँ पर एनिमेशन इफेक्ट दे सकते हैं। जैसे देखिए मैंने यहाँ पर एक सेक्शन क्रिएट किया हूँ, इसके बैकग्राउंड में एक इमेज डाला हूँ। उसके बाद ये जो यहाँ पर एक कॉलम है, इस कॉलम का भी मैं बैकग्राउंड दिया हूँ और इस कॉलम के अंदर और एक कॉलम है जिसमें दो एलिमेंट है, एक इमेज और एक टेक्स्ट। ये सारे को मैंने एनिमेशन यहाँ पर एनेबल कर दिया हूँ। अगर हम इसको प्रीव्यू में देखेंगे तो आपको यहाँ पर एनिमेशन दिखाई देगा। देखिए यहाँ पर ये पेज लोड हो रहा है। अभी एक एनिमेशन यहाँ पर आया, एक दूसरा आया और तीसरे चौथे आया। तो हम हर एक सेक्शन में Entrance Animation डाल सकते हैं और ये Elementor का जो free plugin है इसमें अवेलेबल है। तो देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये सेक्शन को मैंने क्लिक किया, एडवांस में गया और एडवांस में एनिमेशन Entrance Animation का जो सेक्शन है इसको यहाँ पर हम सिलेक्ट कर सकते हैं।
देखिए मैंने यहाँ पर ड्रॉप डाउन किया तो ड्रॉप डाउन में आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएगा, एक slide down, slide left, slide up, slide, slide right, slide up. आप यहाँ से आप किसी भी एनिमेशन चुन सकते हैं और आप उसको देख सकते हैं, आपके हिसाब से जो अच्छा लगे वो आप कर सकते हैं। तो ये जो है ये हमारा इंटायर सेक्शन का एनिमेशन है। तो चलिए मैं इसको पहले बाउंस कर देता हूँ। तो देखिए ये बाउंस हो जाएगा और यहाँ पर जो है एनिमेशन ड्यूरेशन, इसको आप स्लो कर सकते हैं, नॉर्मल कर सकते हैं या फास्ट कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट ये नॉर्मल रहता है तो मैं इसको फास्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए फास्ट हो जाएगा। तो चलिए पहले हम ये एक बार इसको देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये बाउंस हो रहे हैं, लेकिन ये बहुत फास्ट हो रहे हैं। और ये जो सेक्शन है इसमें अभी कोई एनिमेशन नहीं डाला हुआ है। तो यहाँ पर बाउंस इफेक्ट है और यहाँ पर एनिमेशन डिले है, मतलब पेज लोड होने के कितने बाद हम इस एनिमेशन को यहाँ पर दिखाना चाहते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर मिली सेकेंड में एक वैल्यू देना पड़ेगा। तो इस सेक्शन के लिए मैं यहाँ पर कुछ वैल्यू नहीं दे रहा हूँ और इफेक्ट को अच्छी तरह से दिखाने के लिए मैं इसका जो एनिमेशन ड्यूरेशन है इसको मैं स्लो कर देता हूँ। अभी हम देखेंगे इस, ये जो सेक्शन है पीछे का सेक्शन, यहाँ पर मैंने एक कॉलम लिया हूँ। तो इस कॉलम को हम यहाँ पर अपीयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम एनिमेशन डिले का यूज करेंगे। तो यहाँ से हम एक एनिमेशन चूज कर लेते हैं जो होगा फेड इन अप, जो नीचे से ऊपर आएगा। और इसका जो डिले टाइम है इसको मैं वन सेकंड कर लेता हूँ, मतलब वन थाउजेंड मिली सेकेंड। तो पेज लोड होने के एक सेकंड बाद ये अपीयर होगा। चलिए देख लेते हैं एक बार। तो देखिए ऐसे ही ये आ रहा है। अभी हम यहाँ पर ये जो अदर्स एलिमेंट है इसको भी हम इफेक्ट डालेंगे। तो हम सिंपली ये जो इमेज का एलिमेंट है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर Entrance Animation में जाएंगे। इसको हम फेड इन लेफ्ट कर लेते हैं जो बाएं तरफ से यहाँ पर आएगा। और इसका जो ड्यूरेशन है इसको हम 1200 मिली सेकेंड कर लेते हैं। तो एक 1.2 सेकेंड के बाद ये अपीयर होगा। और ये जो टेक्स्ट है इसका भी हम एनिमेशन डाल लेते हैं, ये फेड इन राइट कर लेते हैं इसको और इसका डिले टाइम देते हैं 1600 मिली सेकेंड। तो अभी हम इसको अपडेट करेंगे और इसको हम प्रीव्यू में देखेंगे कैसे दिख रहा है। देखिए पहले ये सेक्शन बाउंस हो रहा है, फिर ये अपीयर हो रहा है और लेफ्ट और राइट साइड से ये दो जो एलिमेंट है ये अपीयर हो रहा है। तो आपको अभी समझ में आ गया होगा कि कैसे हम किसी भी सेक्शन को या फिर कॉलम को या फिर किसी भी एलिमेंट को Entrance Animation के मदद से हम Motion Effects ऐड कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा फ्री का ऑप्शन। अगर आपके मन में इसके रिगार्डिंग कोई सवाल है तो कमेंट्स में मुझको पूछिए, मैं अभी आपको दिखाऊंगा एडवांस सेटिंग्स में, क्योंकि वहां पे बहुत सारे ऑप्शन है। तो इसको मैं अभी क्लोज कर देता हूं। तो चलिए अभी हम देखते हैं Elementor के प्रो वर्जन में हमको क्या-क्या ऑप्शन मिलता है मोशन इफेक्ट डालने के लिए। पहला यहाँ पर आपको दिखाई देगा जो है Scrolling Effects, आप देख सकते हैं इस Scrolling Effects के साइड में एक स्विच है, आपको इसको ऑन करना है। इसके बाद ही आपको ये सारे जो ऑप्शन वो मिलेगा। तो हमने यहाँ पर ऑन कर लिए हैं और अभी पहला जो ऑप्शन है वो है जो Vertical Scroll. Vertical Scroll का मतलब होता है दोस्तों ऊपर नीचे का जो हाइट होता है उसको वर्टिकल कहते हैं और साइड बाय साइड जो विड्थ होते हैं उसको हॉरिजॉन्टल कहते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो डिजाइन क्रिएट किया है इसके ऊपर का जो सेक्शन है इसमें है Horizontal Scroll का इफेक्ट और नीचे इस सेक्शन में है Vertical Scroll का इफेक्ट। आप देख सकते हैं जब हम माउस को स्क्रॉल कर रहे हैं तो यहाँ पर एक पैराशूट ओपन हो रहे हैं और वो नीचे उतरते जा रहे हैं, और जब हम माउस को ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो ये पैराशूट ऊपर उठता जाएगा। तो ये जो इफेक्ट है ये है वर्टिकल इफेक्ट। तो चलिए हम देखते हैं इस इफेक्ट को हम कैसे यहाँ पर एनेबल कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर एक सेक्शन यहाँ पर क्रिएट किए हैं और जिसके बैकग्राउंड में मैं एक इमेज सेट किया हूँ। तो अभी यहाँ पर हमें एक इमेज डालना है और मैंने वो ट्रांसपेरेंट एक इमेज पीएनजी का जो जिसमें पैराशूट है वो मैंने यहाँ पर इंसर्ट कर लेता हूँ। तो ये इमेज हमारा यहाँ पर आ गए हैं, लेकिन इसमें देखिए अभी कोई इफेक्ट नहीं दिख रहा है। तो इमेज को पहले हम पोजीशनिंग कर लेते हैं। तो इसके लिए हम जाएंगे एडवांस सेटिंग्स पर। पोजीशनिंग के बारे में मैं आने वाले वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा। फिलहाल इस वीडियो के लिए मैं इसका जो विड्थ है इसको हम इनलाइन ऑटो कर लेते हैं और इसके बाद हम इसका जो पोजीशन है इसको हम एब्सोल्यूट कर लेता हूं ताकि हम इसको हमारे हिसाब से इसको पोजीशन कर सके। ठीक है, अभी ये जो इमेज है इसका जो साइज है इसको थोड़ा सा हमें घटाना है होगा डिजाइन के लिए। तो हम जाएंगे स्टाइल पर और इसका जो विड्थ है हम इसको थोड़ा सा कंट्रोल कर लेंगे यहाँ से। तो ये हमारा साइज हमने एडजस्ट कर लिया। देखिए अभी जब हम स्क्रॉल कर रहे हैं तो इसमें कोई इफेक्ट हमें नहीं दिख रहा है। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, फिर हम जाएंगे एडवांस पर और यहाँ पर Motion Effects में हम यहाँ पर वर्टिकल जो स्क्रॉल है इसको हम एनेबल करेंगे। देखिए Vertical Scroll में आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा। एक है, यहाँ पर जूम कर लेता हूँ, एक है डायरेक्शन में अप और डाउन। सिंपली यहाँ पर जो अप का ऑप्शन है, अगर आप अप करते हैं तो ये इमेज जो है ऊपर की तरफ आपको इफेक्ट दिखाई देगा। अगर आप यहाँ पर डाउन करते हैं तो ये इफेक्ट जो है आपकी एलिमेंट को वो डाउन मूवमेंट देगा। तो अभी हमने इसको दे दिया। अभी यहाँ पर देखिए स्पीड है, मतलब ये जब हम स्क्रॉल करेंगे तो कितने स्पीड में ये इफेक्ट हमें दिखाई देना चाहिए, इसका यहाँ पर एक कंट्रोल है। और इसके नीचे है Viewport. तो Viewport दोस्तों हर एक एनिमेशन के लिए यहाँ पर आपको दिखाई देगा Viewport. तो हमें Viewport को समझना है, तो इसके लिए मैंने पहले आपको Viewport के बारे में थोड़ा सा बता लेता हूँ, तो उसके बाद हम इसका जो अदर्स फंक्शन है उसको अब मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों हम समझते हैं Viewport होता क्या है। तो देखिए यहाँ पर एक सेक्शन है जिस सेक्शन के अंदर एक इमेज डाला हुआ है। बेसिकली ये एक एलिमेंट है। तो किसी भी एलिमेंट का जो अपर लाइन या फिर अपीयर लाइन होता है उसको हम वन परसेंट से कैलकुलेट कर सकते हैं। उसका बीच का जो पोजीशन उसको 50 और एकदम नीचे Bottom लाइन जो होते हैं, जो उसको डिसअपियर लाइन होते हैं, उसको हम 100% कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये जो वैल्यू है इसको हम कैसे कैलकुलेट करें, जब इमेज वो अपीयर होगा हमारा व्यू पॉइंट पर, मतलब हमारे इस डिवाइस के स्क्रीन पर। जैसे अभी हम इसको यहाँ से स्क्रॉल कर रहे हैं तो देखिए ये इमेज यहाँ पर अपीयर हो गया, मतलब इसका Viewport 1% अभी हो गए हैं। जब हम इसको यहाँ पर मिडिल में लाएंगे, ये जो टोटल एरिया है इसको मिडिल में आ जाएगा, तब इस इमेज का या फिर एलिमेंट का, इमेज हो सकता है, टेक्स्ट भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, इस एलिमेंट का ये Viewport 50% हो गया। जब हम इसको स्क्रॉल करके इसका Bottom लाइन भी हम क्रॉस कर देंगे जैसे यहाँ पर, तो लगभग ये जो Viewport है ये 85% है और ये 100% है। तो ऐसे हम समझेंगे हमारे एलिमेंट को जब हम इसको इफेक्ट डालेंगे। तो चलिए हम देखते हैं इस पैराशूट के जो हमने यहाँ पर डाले हैं इफेक्ट, उसको थोड़ा सा हम बीच में कर लेते हैं। अभी देखिए यहाँ पर Viewport का ऑप्शन हमको मिलेगा, तो हम क्या करते हैं इसको Viewport करते हैं इसको सिक्स, और इसका जो Viewport का जो टॉप जो एंड है इसको हम करते हैं 80%। तो देखिए क्या होगा जब हम इसको स्क्रॉल करेंगे और जब ये एलिमेंट हमारे Viewport के 6% में आ जाएगा तब ये एनिमेशन यहाँ पर एनेबल हो जाएगा, और ये एलिमेंट जब हमारे इस Viewport का 80% हो जाएगा तो ये देखिए ये और नीचे नहीं वो स्क्रॉल कर रहे हैं, नीचे नहीं वो उतर रहे हैं, वो यहाँ पर फिक्स्ड हो गए, मतलब ये इफेक्ट यहाँ पर क्लोज हो गए हैं। अभी हम स्क्रॉल करेंगे तो वो नहीं डाउन होगा, देखिए यहाँ पर वो स्क्रॉल जो है वो खत्म हो गए हैं, अभी वो नहीं काम कर रहे हैं यहाँ, क्योंकि ये हमें 80% में सेट कर दिए हैं। अगर हम इसको 100% करते तो देखिए ये जितने देर तक हमें इसे ये एलिमेंट दिखाई देता उतने देर तक ये इफेक्ट कंटिन्यू रहता। जैसे हमने 100% कर दिए तो देखिए वो इफेक्ट अभी तक वो दिख रहा है। अगर हम इसको 50% कर देते हैं तो क्या होगा, ये 50% आने के बाद Viewport में वो स्टॉप हो जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पर स्क्रॉल कर रहा हूं, देखिए ये Viewport में 50% आ गए हैं और अभी वो बंद हो गए हैं स्क्रॉल करना। तो ऐसे हम ये जो स्क्रॉलिंग का जो इफेक्ट है ये व्यू पॉइंट को एडजस्ट करते हुए इसका जो पोजीशनिंग है इफेक्ट का वो हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा वर्टिकल इफेक्ट। अभी हम देखेंगे हॉरिजॉन्टल इफेक्ट क्या है और इसमें क्या-क्या ऑप्शन है। तो देखिए यहाँ पर मैं एक सेक्शन क्रिएट किया हूँ और ये सेक्शन के अंदर मैं जो कॉलम है उसके अंदर पहले एक यहाँ पर टेक्स्ट क्रिएट किया हूँ और यहाँ पर एक इमेज डाला हूँ। तो हमें पहले क्या करना है, इस इमेज को पोजीशनिंग करना है कि हम चाहते हैं कि ये इमेज जब हम स्क्रॉल करें तो ये लेटर दाहिने से बाएं जाए और ये बाएं से दाहिने आए और ये एक के ऊपर एक ओवरलैप हो जाए। तो इसके लिए हम इसका पोजीशन पहले सेट कर लेता हूं। यहाँ पर मैं इसको इनलाइन और इसका पोजीशन जो है एब्सोल्यूट कर लिया। तो देखिए ये टेक्स्ट इसके ऊपर आ गए हैं। तो हम ये नीचे का जो एलिमेंट है, इस एलिमेंट का हम जेड इंडेक्स बढ़ा देंगे, दो कर देंगे, तो ये एलिमेंट यहाँ पर टेक्स्ट के ऊपर आ जाएगा। और इस एलिमेंट को हम यहाँ पर पोजीशनिंग कर लेते हैं, इसको इनलाइन कर लेते हैं और इसका जो पोजीशन है इसको हम एब्सोल्यूट कर लेते हैं ताकि हम हमारे हिसाब से इसको हम पोजीशन कर पाए। तो चलिए मैं इसको यहाँ पर देता हूँ। अभी देखिए ये जो यहाँ पर टेक्स्ट है, हम चाहते हैं ये टेक्स्ट हमारे स्क्रीन के दाहिने से बाएं आए, तो हम यहाँ पर मोशन इफेक्ट में जाएंगे। तो दाहिने से बाएं मतलब ये जो विड्थ का जो लेफ्ट राइट स्पेस होता है उसको कहते हैं हॉरिजॉन्टल। तो हम हॉरिजॉन्टल क्लिक करेंगे तो देखिए पहला जो ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहा होगा वो है टू लेफ्ट। तो हम अगर ये लेफ्ट करेंगे तो देखिए ये राइट से लेफ्ट पर ये अपीयर हो रहा है। तो हमें यहाँ पर व्यू पॉइंट सेट करना है और इसका स्पीड सेट करना है। तो हम स्पीड इसका सेवन रख देते हैं और इसका व्यू पॉइंट जो है जीरो और इसका Bottom हंड्रेड ही रहने देते हैं ताकि हम जब पेज को स्क्रॉल करेंगे तब वो ठीक तरह से दिखाई दे। और ये जो हमारा इमेज है इसमें भी हमें मोशन इफेक्ट डालना है, तो हम Horizontal Scroll पर इसको क्लिक करते हैं और इसको हम टू राइट करते हैं ताकि वो लेफ्ट से राइट तक जाए। तो मैंने यहाँ पर कर दिया और इसका भी हंड्रेड परसेंट व्यू पॉइंट कर दिया और इसका स्पीड जो है इसको भी हम सेवन रखते हैं। तो देखिए जब हम स्क्रॉल करेंगे तब वो ऐसे ओवरलैप करते हुए एक के ऊपर एक चला जाएगा। और यहाँ पर आप और एक चीज देख लीजिए, हम जब यहाँ पर Vertical Scroll या फिर Horizontal Scroll कुछ भी हम यहाँ पर एडिट करते हैं तो उसके साइड में यहाँ पर राउंड एरो का एक साइन है। अगर आप जाएंगे तो देखिए ये Back to default है। अगर हम इसको क्लिक करते हैं तो हमने जो भी एनिमेशन यहाँ पर डाले थे वो डिलीट हो जाएगा और वो डिफॉल्ट पोजीशन में आ जाएगा। जैसे अभी कुछ एनिमेशन यहाँ पर हमें नहीं दिख रहा है और फिर हम इसको यहाँ पर करते हैं तो देखिए ये यहाँ पर ये हॉरिजॉन्टल इफेक्ट यहाँ पर एनेबल हो गए हैं। और हम इसको मल्टीपल इफेक्ट एक साथ भी डाल सकते हैं, जैसे हॉरिजॉन्टल के साथ हम वर्टिकल भी चाहे तो डाल सकते हैं। अगर हम किसी भी सेक्शन को वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल एक साथ हम एनेबल कर देते हैं तो उसमें दो इफेक्ट एक साथ जुड़ जाएगा। और इसके साथ हम Transparency, Blur, Rotate सारे इफेक्ट हम एक साथ डाल सकते हैं। तो ये आपके डिजाइन की जो डिजायर है, डिजाइन मतलब आप जो चाहते हैं डिजाइन में उसके ऊपर डिपेंड है। आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं हम कैसे मल्टीपल मोशन इफेक्ट को एक साथ डाल सकते हैं। तो ये हो गया हमारा वर्टिकल हॉरिजॉन्टल। अभी आएगा Transparency, Blur और Rotate. तो Transparency पहले हम देख लेते हैं। Transparency का सेक्शन यहाँ पर है। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक सेक्शन क्रिएट किए हैं, आप देख सकते हैं।
जब हम स्क्रॉल करते हैं इस सेक्शन को तो यहाँ पर एक लेटर क्रिएट होता है जिसमें लिखा हुआ है सिटी लाइफ। जब हम इसको डाउन करेंगे तो देखिए ये जो लेटर है इसका Transparency मतलब उसका स्वच्छता जो है वो बढ़ जाएगा और पीछे का जो इमेज है वो इसमें दिखाई देगा। आप देख सकते हैं, देखिए जूम करके मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये जो इमेज जब डाउन में आएगा तो इसका जो कलर है वो अभी ट्रांसपेरेंट हो जाएगा और पीछे का जो इमेज है वो इस इमेज के ऊपर आपको दिखाई देगा। तो इसको Transparency इफेक्ट कहते हैं और इसका जो फंक्शन है वो सेम है। तो चलिए हम देखते हैं इस डिजाइन को हम कैसे अचीव कर सकते हैं। पहले मैं इसका जो है इसको डिफॉल्ट कर देता हूँ। तो ये हमारा एक सेक्शन मैंने यहाँ पर क्रिएट किया जिसका साइज मैं फिट टू स्क्रीन लिया और इसमें बैकग्राउंड एक इमेज मैंने डाला हूँ और इसके ऊपर मैंने यहाँ पर एक टेक्स्ट एलिमेंट जो हमारा हेडिंग एलिमेंट है उसको मैंने यहाँ पर लिया जिसमें सिटी लाइफ लिख दिया। तो अभी हम क्या करेंगे, इस, इसको हम Transparency का जो Motion Effects है वो हम देंगे। तो मैं अभी के लिए इसको मैं यहाँ पर रख दिया और यहाँ पर इस Transparency जो है इसको मैंने एनेबल कर दिया। अभी आप देखिए Transparency में आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा। एक है फेड इन, एक है fade out, fade out in और फेड इन आउट। ये चार जो ऑप्शन है ये आपको यहाँ पर दिखाई देगा। चलिए पहले मैं यहाँ पर आपको फेड आउट का ऑप्शन दिखाता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर फेड आउट कर दिया, इसका लेवल जो है मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, ठीक है। अभी ViewPort मैं क्या करता हूँ, ViewPort मैं इसको जीरो कर देता हूँ और इसको 50 कर देता हूँ। तो अभी हम जब ये इसको स्क्रॉल करेंगे तो ये हमारा ViewPort में ये आ रहे हैं और इसका इफेक्ट भी यहाँ पर शुरू हो गए हैं। जब ये ViewPort में 50% तक आ जाएगा तो देखिए ये ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। अगर हम ये लेवल को यहाँ पर 10 कर देते हैं तो एकदम पूरा गायब हो जाएगा ये। चलिए एक बार और देखते हैं। तो हम यहाँ पर इसको स्क्रॉल कर रहे हैं और ये यहाँ पर अपीयर हुआ है, इसका 50% ViewPort अभी आ गए हैं तो ये पूरा डिसअपियर हो गया। अगर हम यहाँ पर इसको fade in and out effect देते हैं तो क्या होगा, एक बार वो फेड इन होगा फिर वो फेड आउट होगा। तो पहले जैसे ये फेड आउट हो रहा है मतलब वो गायब हो जा रहा है, तो अगर हम इसको फेड आउट इन इफेक्ट देते हैं और ये जो ViewPort है इसको हम थोड़ा सा एडजस्ट करते हैं 30% और इसको हम 60% देते हैं तो देखिए क्या होगा। तो ये हमने इसको स्क्रॉल किया और ये यहाँ पर वो अपीयर हो रहा है। अभी वो 30% व्यू पॉइंट में जब आएगा तो ये पहले फेड आउट हो जाएगा। देखिए ये फेड आउट हो गया पूरा क्योंकि हमने यहाँ पर ViewPort पे 30% रखा। अभी जब वो 60% में आएगा तब फिर से वो फेड इन होगा। अभी 60% में आ गया, देखिए फेड इन हो रहा है। ये सेम इफेक्ट हम इसको रिवर्स में कर सकते हैं, फेड इन आउट।
अगर हम फेड इन आउट करते हैं तो पहले क्या होगा, देखिए देखिए यहाँ पर वो विजिबिलिटी हमको दिख रहा है। जब हम इसको 60% में आ जाएगा तो ये जो लेटर है इसका जो पूरा Transparency लेवल है वो जीरो हो जाएगा। अभी हम इसको जब स्क्रॉल करेंगे तो फिर से वो फेड हो जाएगा। देखिए ये हुआ जीरो ट्रांसपेरेंट और फिर से अब जब स्क्रॉल करेंगे तो फिर से वो Transparency लेवल जो है वो बढ़ रहा है। तो ऐसे आप ये जो इफेक्ट है आप वो एनेबल कर सकते हैं। अभी हम क्या करेंगे, ये जो Transparency इफेक्ट है इसके साथ हम स्क्रॉल इफेक्ट भी इसमें एनेबल कर देंगे। तो हम चाहते हैं ये जो ये जो लेटर है ये हम जब स्क्रॉल करें तो ये डाउन में आए और वो साथ ही साथ वो ट्रांसपेरेंट भी हो। तो पहले हम Transparency लेवल को हम सिर्फ फेड आउट कर देते हैं और इसका जो लेवल है इसको हम थोड़ा सा सेवन कर लेते हैं। इसको Bottom में इसको Viewport जो है इसको हंड्रेड कर लेते हैं। ओके, अभी हम इसमें क्या करेंगे, वर्टिकल जो स्क्रॉल है मतलब ऊपर ऊपर से नीचे का जो स्क्रॉल वो हम यहाँ पर ऐड कर देंगे और इसको डाउन कर देंगे। ठीक है, तो अभी क्या होगा, जब हम इसको स्क्रॉल करेंगे देखिए ये जो एलिमेंट है, ये लेटर है वो नीचे स्क्रॉल होगा, उसके साथ वो ट्रांसपेरेंट होता जाएगा। ये देखिए, देखिए ये ट्रांसपेरेंट हो गया है, 90% ट्रांसपेरेंट जो है वो हो गया। अगर हम इसका Transparency लेवल और बढ़ा देंगे तो ये डिसअपेयर हो जाएगा, लेकिन हम चाहते हैं थोड़ा सा रहे। तो देखिए यहाँ पर हमने मल्टीपल जो Motion Effects है वो हमने यहाँ पर ऐड कर दिए हैं। अभी हम देखेंगे Blur इफेक्ट क्या है। देखिए इस डिजाइन में यहाँ पर एक आ, कार का इमेज है और ऊपर एक टेक्स्ट है। देखिए जब मैं सेक्शन को यहाँ पर स्क्रॉल कर रहा हूँ तो ये जो लेटर यहाँ पर लिखा हुआ है, जो टेक्स्ट यहाँ पर लिखा हुआ है, वो टेक्स्ट अभी Blur है। जब मैं इसको स्क्रॉल करूंगा तो ब्लरनेस कम होता जाएगा और ये जब ये मिडिल में आएगा तो ये पूरा Blur जो है वो क्लियर हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर दो इफेक्ट एनेबल किया हुआ है, एक जो है लेफ्ट से राइट से जा रहा है ये टेक्स्ट और वो Blur हो रहा है। तो, तो मैं आपको दिखाता हूँ इसको भी हम कैसे कर सकते हैं, Blur इफेक्ट्स कैसे हम डाल सकते हैं। तो पहले इसको डिफॉल्ट कर लेता हूँ पोजीशन। ओके, <clears throat> तो देखिए मैंने यहाँ पर एक सेक्शन क्रिएट किया था और इसके अंदर मैंने यहाँ पर एक टेक्स्ट जो हेडिंग एलिमेंट है उसके मैंने एक माई ड्रीम कार यहाँ पर लिखा हूँ। अभी अदर्स एलिमेंट में जैसे मैंने किया, इसका जो पोजीशन है मैं उसको इनलाइन कर लेता हूँ ताकि इस कंटेंट के साइड में कोई स्पेस ना रहे, और यहाँ पर मैं इसको एब्सोल्यूट कर लेता हूँ ताकि मैं इसको अपने हिसाब से इसको मैं प्लेस कर सकूं। तो अभी मैं अगर यहाँ पर रखता हूँ इसमें, देखिए ये यहाँ पर कोई इफेक्ट नहीं है, लेकिन अगर मैं इसमें इफेक्ट डालूंगा, जैसे यहाँ पर Blur डालता हूं तो Blur में भी यहाँ पर ऑप्शन है, जैसे हमारा Transparency में था फेड इन फेड आउट ऐसे, तो मैं इसको फेड आउट कर देता हूं। तो देखिए ये एकदम फेड दिख रहा है। इसका लेवल जो है, लेवल को थोड़ा सा मैं घटा देता हूं और Viewport को भी हम 80% रखते हैं। तो क्या होगा, जब हम इस सेक्शन में स्क्रॉल करेंगे तो ये जो टेक्स्ट है वो Blur होता जाएगा। देखिए ये Blur हो गया।
अभी इसका रिवर्स भी हम कर सकते हैं, मतलब इसको फेड आउट है, मैं फेड इन अगर करूंगा तो क्या होगा, वो ब्लरनेस घट के वो क्लियर हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर इसको स्क्रॉल कर रहा हूँ तो देखिए ब्लरनेस जो है वो घट जाएगा और ये क्लियर हो गया है। तो ये फेड इन और फेड आउट का इफेक्ट हम यहाँ पर डाल सकते हैं और उसके साथ हम इसका जो हॉरिजॉन्टल इफेक्ट यह है या फिर वर्टिकल इफेक्ट कुछ भी डाल सकते हैं। मैं तो मैं यहाँ पर हॉरिजॉन्टल इफेक्ट डाल दिया, इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पर पोजीशनिंग कर देता हूँ तो ये ऐसे दिखेगा, ये रहा वो इफेक्ट। तो ऐसे आप Blur इफेक्ट भी डाल सकते हैं। तो नेक्स्ट जो इफेक्ट है वो है Rotate का ऑप्शन। देखिए मैंने यहाँ पर एक सेक्शन क्रिएट किया हूँ जिसमें ये जो एलिमेंट है ये रोट कर रहा है, ये घूम रहा है। मैं प्रीव्यू में आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर ये जो एलिमेंट है ये ऐसे लग रहा है कि ये घूम रहा है। तो ये, ये जो इफेक्ट है ये है Rotate इफेक्ट। तो Rotate इफेक्ट में भी बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो हम किसी भी एलिमेंट में जैसे अदर्स हम Motion Effects डाले हैं वैसे ही Rotate इफेक्ट डाल सकते हैं। तो मैंने इस सेक्शन में ये जो Rotate इफेक्ट डाले हैं तो देखिए यहाँ पर टू लेफ्ट और टू राइट दो ऑप्शन हमको दिया जाता है और स्पीड कंट्रोल और Viewport जैसे रहते हैं वैसे ही है। लेकिन इस रोट इफेक्ट में आपको और एक चीज ध्यान में रखना होगा, वो है एक्स एंकर पॉइंट और वाई एंकर पॉइंट। तो एक्स एंकर पॉइंट और वाई एंकर पॉइंट क्या है, इसके साथ ये रोट इफेक्ट का रिलेशन क्या है, ये पहले हम समझ लेते हैं। इसके बाद मैं आपको कैसे इफेक्ट को डालना है ये बताऊंगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो इमेज है इसके ऊपर मैंने लिखा हुआ है लेफ्ट सेंटर राइट और इसका साइड में लिखा हुआ हूँ टॉप सेंटर Bottom. तो ये हमारा एक्स एक्सिस पॉइंट है इमेज का और ये वाई एक्सिस पॉइंट है। तो जब हम यहाँ पर जाएंगे तो Motion Effects जब हम रोड पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर नीचे हमें दो ऑप्शन यहाँ पर अपीयर हो जाएगा, एक है एक्स एक्सिस पॉइंट और यहाँ पर एक है वाई एक्सिस पॉइंट। तो मैं आपको डेमो करके दिखाता हूँ। तो पहले मैं इसका स्पीड मैं यहाँ पर यहाँ पर कंट्रोल कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर ऊपर जो ऑप्शन है टू राइट और टू लेफ्ट। टू राइट मतलब ये राइट डायरेक्शन में घूमेगा और टू लेफ्ट मतलब वो लेफ्ट डायरेक्शन में घूमेगा। अगर हम इस यहाँ पर क्लिक करते हैं तो देखिए ये जो इमेज है ये राइट डायरेक्शन मतलब क्लॉकवाइज में घूम रहा है। अगर हम इसको लेफ्ट कर देते हैं तो देखिए वो एंटी क्लॉक वाइज में घूम रहा है, एंटी क्लॉक जो डायरेक्शन है उस डायरेक्शन में घूम रहा है। तो अभी हम देखेंगे यहाँ पर एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस का फंक्शन क्या है। तो अभी हम इसको राइट कर देते हैं और अभी हम देखिए ये एक्सिस पॉइंट को हम यहाँ पर देखेंगे अच्छी तरह से। तो यहाँ पर एक्सिस पॉइंट जो है देखिए एक है लेफ्ट, एक है सेंटर और एक है राइट। ये जो पॉइंट है ये इस डायरेक्शन को कंट्रोल करते हैं। इस एंकर पॉइंट को सेंटर करते हैं और वाई को भी सेंटर करते हैं। तो इमेज जो है वो अपने सेंटर में घूमेगा जैसे ये इमेज यहाँ पर घूम रहा है। तो अभी देखिए अभी क्या होगा, अगर हम ये जो एक्स एंकर पॉइंट है मतलब ये जो ऊपर का जो ये जो हिस्सा है, अगर हम चाहते हैं यहाँ पर इसको फिक्स कर देते हैं तो ये जो ऊपर का जो पोजीशन है, मतलब इमेज का ऊपर का जो पोजीशन है, तो अगर हम चाहते हैं कि एक्स एंकर के ऊपर वो घूमे तो हम यहाँ पर लेफ्ट कर दिया तो क्या होगा, ये जो पोजीशन है इमेज का, मतलब ये लेफ्ट पोजीशन, ये यहाँ पर फिक्स हो जाएगा और ये जो इमेज है, ये इमेज यहाँ पर उसका सेंटर पॉइंट बन जाएगा और वो ऐसे घूमेगा। देखिए ऐसे घूम रहा है, है ना, तो ये इस डायरेक्शन में घूम रहा है। अगर हम इसको भी यहाँ पर टॉप कर देते हैं, मतलब ये टॉप में फिक्स हो जाए और लेफ्ट में फिक्स हो जाए, तो देखिए कैसे घूमता है। देखिए ऐसे घूम रहा है। अगर हम इसको राइट कर देते हैं तो क्या होगा, मतलब ये जो एक्स एंकर पॉइंट है ये इमेज यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। और अगर हम इसको घुमाएंगे तो देखिए ये ऐसे घूम रहा है, मतलब इमेज का जो ऊपर का जो पोर्शन है वो यहाँ पर फिक्स हो जा रहा है और इसका जो मोशन है वो ऐसे घूम रहा है। ये देखिए, अगर हम इसको यहाँ पर Bottom में फिक्स कर देते हैं, मतलब मतलब इमेज का ये जो वर्टिकल पोजीशन है, अगर हम चाहते हैं कि इमेज इस वर्टिकल पोजीशन में फिक्स रहे और इसका जो हॉरिजॉन्टल पोजीशन है वो यहाँ पर सेंटर में फिक्स रहे, तो फिर कैसे घूमेगा, ये यहाँ पर जैसे पिन से हम इसको पॉइंट कर दिए हैं ऐसे लगेगा। देखिए देखिए वो पिन में जैसे Bottom में फिक्स है और ऐसे घूम रहा है। तो ये होता है दोस्तों एंकर पॉइंट की आ, सेटिंग्स। अगर आपको किसी भी इमेज को अपने सेंटर में घुमाना है, जैसे यहाँ पर मैं घुमा रहा हूं, तो ये आपको दोनों ही जो पॉइंट है उसको आपको बीच में रखना है, तो फिर ये ऐसे बीच में घूमेगा। तो आप इस एक्सेस पॉइंट को आप अपनी तरह से समझिए। अगर कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट में मुझसे पूछिए, मैं आपको और भी डिटेल में बोलने की कोशिश करूंगा। तो अभी चलिए अभी देखते हैं Scale जो है इसका क्या फंक्शन है। तो हमने यहाँ पर Rotate का ऑप्शन देख लिया, किसी भी एलिमेंट को ऐसे रोटेट कर सकते हैं। अभी हम देखेंगे Scale कैसे होते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने जो यहाँ पर सेक्शन क्रिएट किए हैं, तो इसमें मैंने पीछे एक आइकॉन डाला हूँ और उसके ऊपर एक टेक्स्ट डाला हूँ। तो इस टेक्स्ट का अगर मैं इसको डिफॉल्ट में कर देता हूँ पहले, ओके, तो देखिए मैं यहाँ पर इस टेक्स्ट में अभी आपको कुछ इफेक्ट नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर आप इसको यहाँ पर Scale करेंगे, Scale का मतलब है वो इमेज बड़ा या छोटा। देखिए यहाँ पर Scale में आपको ऑप्शन मिलता है scale up, scale down, scale down up और Scale अप डाउन। मतलब आप कैसे चाहते हैं ये जो टेक्स्ट है वो कैसे अपीयर हो, वो पहले बड़ा हो या फिर छोटा हो, बड़ा हो के छोटा हो, ऐसे ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो मैंने यहाँ पर Scale अप कर दिया हूँ और उसके व्यू पॉइंट जो है 20 और 80 में सेट किया हूँ। देखिए ये इफेक्ट कैसे दिख रहा है, ये देखिए। अगर हम इसमें Blur भी ऐड कर देते हैं तो ये फिर और भी मजेदार हो जाएगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर Blur मैं ऐड कर देता हूँ, तो क्या होगा देखिए, जब ये अपीयर होगा तो वो ब्लरी दिखेगा, जब ये व्यू पॉइंट में 64% आ जाएगा तो ये पूरा क्लियर दिखेगा।
तो ये एक डिजाइनिंग कॉन्सेप्ट है, आप किसी भी एलिमेंट को, इमेज को या फिर टेक्स्ट को आप ये फेड इन और फेड आउट इफेक्ट आप दे सकते हैं। दोस्तों ये जो सारे इफेक्ट आपको दिख रहा है, आप अपने साइट में इसको कैसे अपीयर करना चाहते हैं, इसके लिए भी आपको दो ऑप्शन यहाँ पर दिया जाता है। इस एंकर पॉइंट के नीचे आप देखिए यहाँ पर इफेक्टिव रिलेटिव टू के एक ऑप्शन है, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक है व्यू पोर्ट और एक है एंटायर Page. Viewport का मतलब आपको समझ आ गया होगा, एंटायर Page का मतलब है ये जो टोटल वेबसाइट का टोटल जो Page लेंथ है, इसके संदर्भ में, इसके परसेप्शन में आपको ये इफेक्ट देखने को मिलेगा। लेकिन मेरा मानना है कि आप ये जो इफेक्ट है वो डिफॉल्ट या फिर मतलब व्यू पोर्ट में ही इसको रखिए, तो ये इफेक्ट आपको अच्छी तरह दिखेगा। अभी इसके नीचे है दोस्तों Mouse Effect. तो जैसे हम यहाँ पर ये Scrolling Effects हम देख रहे हैं, स्क्रॉल करने के साथ साथ ये इफेक्ट यहाँ पर एनिमेट हो रहा है, वैसे हम किसी भी एलिमेंट के ऊपर Mouse Effect भी हम डाल सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर इस सेक्शन में मैं जो एनिमेशन क्रिएट किया हूँ, ये माउस पॉइंटर के साथ ये मूव हो रहा है। तो ये इफेक्ट कैसे डालते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए पहले हम इस सेक्शन को रिक्रिएट कर लेते हैं। दोस्तों मैंने यहाँ पर एक सेक्शन क्रिएट किया हूँ जिसके बैकग्राउंड में आपको एक इमेज दिखेगा जो डार्क ब्लू में है, और उसके ऊपर ये पीएनजी में दो हेलीकॉप्टर है जिसमें एक फोकस लाइट दिया हुआ है, और यहाँ पर पीएनजी में मैं और एक इमेज डाला हूँ जिसमें लिखा हुआ है बिग सेल, ये इमेज है। तो अभी हम क्या करेंगे, इस इमेज को हम कस्टम पोजीशन कर लिए हैं अपने हिसाब से, और इसमें अभी हम Mouse Effect डालेंगे। तो इसके लिए मैं इस पर क्लिक करता हूं और देखिए Motion Effects में आपको यहाँ पर Scrolling Effects एक दिखता है और एक Mouse Effect दिखता है। तो हम इस Mouse Effect पर क्लिक करेंगे। Mouse Effect में आपको दिखता है माउस ट्रैक का ऑप्शन, मतलब ये आपका माउस पॉइंट को ट्रैक करेगा। तो इसमें भी आपको यहाँ पर ऑपोजिट और डायरेक्ट ये दो ऑप्शन आपको दिखता है। ऑपोजिट का मतलब है आपका माउस पॉइंटर जिस तरफ जाएगा ये एनिमेट करेगा ठीक उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में, और माउस का जो यहाँ पर डायरेक्ट है मतलब आपके माउस जिस तरह ट्रैक करेगा, देखिए मेरा माउस पॉइंटर जिस डायरेक्शन में यहाँ पर मूव कर रहे हैं, ये जो एलिमेंट है वो भी उस डायरेक्शन में ही मूव कर रहा है। तो ये होता है डायरेक्ट डायरेक्शन और एक ऑपोजिट डायरेक्शन है। तो हम इसको इफेक्टिव करने के लिए ये जो पोजीशन है इसको मैं यहाँ पर ऑपोजिट कर दिया और इसको मैं करूंगा डायरेक्ट। तो यहाँ पर भी Mouse Effect ऑन कर लिया और इसको मैं यहाँ पर डायरेक्ट कर देता हूँ। ठीक है, तो देखिए अभी ये दो डायरेक्शन में, एक एक मेरे माउस के डायरेक्शन में और एक ऑपोजिट डायरेक्शन में घूम रहा है। तो अभी हम इस इमेज में इफेक्ट डालेंगे तो हम जाएंगे Motion Effects पर और फिर हम इसको ऑन करेंगे Mouse Effect, और ये जो यहाँ पर थ्री डी टिल्ट है हम इसको यहाँ पर एनेबल करेंगे। इसमें भी आपको डायरेक्ट और ऑपोजिट ऑप्शन मिल जाएगा। तो डायरेक्ट में मैंने 5.1 का वैल्यू दे दिया। तो अभी क्या होगा, देखिए ये टिल्ट होगा।
जैसे ये एलिमेंट है, ये थ्री डायमेंशनल है और ये हमारे माउस के साथ ये हिलेगा। टिल्ट जैसे होते हैं, अगर हम ऊपर ले जाएंगे तो वो ऊपर की तरह झुक जाएगा, नीचे लाएंगे तो नीचे की तरह झुक जाएगा। ऐसा एक इफेक्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अगर हम इस टिल्ट इफेक्ट को थोड़ा बढ़ाएंगे तो ये और भी विजिबल हो जाएगा। देखिए ऐसे दिख रहा है, जैसे फ्लोटिंग कर रहा है, है ना। देखिए ऐसे हम Motion Effects में Mouse Effect हम क्रिएट कर सकते हैं। और उसके नीचे है स्टिकी एलिमेंट। हम किसी भी एलिमेंट को स्टिकी या नॉन स्टिकी बना सकते हैं। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, इसके सबसे अच्छा इस्तेमाल होता है ऊपर के जो हेडिंग सेक्शन होता है या फिर किसी भी नेविगेट सेक्शन होता है। मैंने यहाँ पर क्लिक किया इस सेक्शन पर, एडवांस में गया और Motion Effects में गया और फिर हम यहाँ पर स्टिकी जो ये ऑप्शन है, मैं यहाँ पर इसको टॉप कर दिया। तो क्या होगा देखिए, जब भी हम यहाँ पर इसको स्क्रॉल करेंगे तो ये स्टिकी यहाँ पर आपको दिखाई देगा, वो स्क्रॉल नहीं होगा, वो ऐसे फिक्स रह जाएगा। और ये सेम हम किसी भी सेक्शन को हम Bottom में भी आ, फिक्स कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर एक सेक्शन क्रिएट करता हूँ, तो यहाँ पर मैं एक सेक्शन ऐड कर लेता हूँ, यह इंसर्ट कर लिया यहाँ पर। तो देखिए ये सेक्शन को मैं कस्टमाइज कर लिया और मैं चाहता हूँ ये Bottom में फिक्स रहे, जैसे किसी भी फुटा सेक्शन हमारा रहता है तो यहाँ पर इसको हम Sticky Bottom कर दिया। तो क्या होगा, जब हम इस पेज को स्क्रॉल करेंगे तो देखिए ये जो फाइंडिंग समथिंग इंटरेस्टिंग जो सेक्शन है ये नीचे फिक्स हो गया और ये हमारा जो ऊपर का सेक्शन था वो ऊपर फिक्स हो गया। तो ऐसे हम Motion Effects में किसी भी एलिमेंट को Bottom या Top में हम फिक्स कर सकते हैं और ये हम डिवाइस के हिसाब से भी इसको हम कस्टमाइज कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Elementor के एडवांस सेटिंग्स में बैकग्राउंड का इस्तेमाल हम कैसे कर सकते हैं और इसका क्या क्या फंक्शन अवेलेबल है। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे दोस्तों तो इसको लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि Elementor के ऊपर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। अगर आपके मन में इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल है तो कमेंट्स में जाके मुझसे पूछिए, मैं उसका जरूर उत्तर दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।